बोकारो एडीजे चार योगेस कुमार सिंग की अदालत ने वर्णपूर स्टील प्लांट में कारेरत सेक्टर आठ निवासी आरोपी अमित कुमार को बलातकार के आरोप में 10 वर्ष की सरश्रम, कारावास और एक लाग के जुर्माना का फैसला सुनाया है या फैसला आज वर्चूल तरीके से सुनाया गया है मामला वर्ष 2017 का है जानकारी के मताबिक वर्णपूर स्टील प्लांट में काम करने वाले सेक्टर आठ सी स्ट्रीट तीन आवास संथ्या 1056 निवासी अमित कुमार ने एक लड़की से बोकारो वर्णपूर में उसके साथ बलातकार किया इसके बाद इस मामले को खत्म करने के लिए दोनों परिवारों के बीद साधी के लिए रजामंदी व्यक्त की गई इस दोरान आरोपी अमित कुमार और उसके परिवार वालों ने पीडित परिवार से दहेज के रूप में मोटी रकम की मांग कर डाली उसके बाद मामला भिगड़ गया उसके बाद मामला थाने में दज किया गया इसी मामले में ADG-4 की अदालत ने आरोपी अमित कुमार को धारा 376-2N के तहट 10 वर्ष की सस्रम कारावास की सजा सुनाते हुए एक लाग का जुर्माना भी लगाया है जुर्माना नहीं देने पर दो वर्ष समान में सजा काटने की बात कहीं